Good morning. Welcome to my online class Hindi first lesson four मेरी वह पहली कविता। स्टूडेंट, इस लेसन के राइटर लियो टॉल्स्टॉय जी हैं। इस लेसन में इन्हीं के बचपन की घटना लिखित है। चलिए हम इसको रीड करते हैं। प्रस्तुत पाठ महान रूसी लेखक लियो टॉल्स्टॉय के बचपन में घटित घटना पर आधारित है। इसमें उन्होंने अपने बचपन की घटनाओं का उल्लेख किया है। इसमें राइटर ने क्या किया है? अपने बचपन की घटनाओं का उल्लेख किया है, जिनके प्रभाव ने उनको लेखक बनाया। यह उन घटनाओं को, घटनाओं का उल्लेख किया है जिसके कारण वह लेखक बने। चलिए देखते हैं कि वह क्या कारण था जो उनको लेखक बनने में अग्रसित किया। वे किस प्रकार छोटी सी आयु में ही लिखने लगे। आओ पाठ को पढ़कर जानें। रूस की धरती पर यासनाया पोलियाना गांव में 9 सितंबर 1828 ईस्वी को मैंने जन्म लिया था। किसने जन्म लिया था? लियो टॉल्स्टॉय। वो अपने बचपन की घटना लिख रहे हैं। इनका जन्म कब हुआ था? कब और कहाँ हुआ? रूस की धरती पर यासनाया पोलियाना गांव में 9 सितंबर 1828 ईस्वी को मैंने जन्म लिया था। अभी मैं दो साल का नहीं हुआ था कि माँ चल बसी। जब राइटर दो साल का भी नहीं हुआ था कि उनकी माँ का देहांत हो गया। पिता तथा नौकरों ने मेरा लालन पालन किया। उनका लालन पालन, उनका पालन पोषण किसके द्वारा किया गया? पिताजी द्वारा और नौकरों द्वारा। बचपन में माँ के न रहने पर जो जो भी कटु अनुभव होते हैं वे उम्र भर साथ रहते हैं। माँ के न रहने पर जिसकी माँ का देहांत हो जाता है उनके कुछ कटु अनुभव होते हैं, कड़वे अनुभव होते हैं, उन बच्चों के कुछ कड़वे अनुभव होते हैं बिना माँ के। और वे अनुभव क्या होते हैं? उम्र भर साथ रहते हैं।
राइटर कहता है, मुझे याद है आया स्नान कराते हुए मेरे कोमल अंगों को ज़ोर ज़ोर रगड़ती थी। राइटर को क्या याद है? आया जो काम करने वाली थी, जब आया स्नान कराती थी तो राइटर के कोमल छोटे थे तो उनके कोमल अंगों को ज़ोर ज़ोर से रगड़ती थी। शरीर को झकझोर डालती और बहुत गर्म पानी साबुन से चिरमिराते बदन पर डालती। क्या करती थी? गर्म पानी उनके शरीर पर डालती थी। वह मुझे डराने धमकाने के लिए भयानक भयानक जीव जंतुओं के नाम लेती थी। मेरा कोमल हृदय भय से कंपकपा उठता। राइटर कहता, जो जीव जंतुओं डराने धमकाने के लिए भयानक भयानक जीव जंतुओं का नाम लेती थी तो राइटर का हृदय क्या होता था? भय से काँप उठता था। घर पर जो शिक्षक आते उनके बारे में भी मेरे कटु अनुभव हैं। जो उनको शिक्षक पढ़ाने घर पे आते थे उनके प्रति भी राइटर का कटु अनुभव है। नाचते नाचते जब पैर लड़खड़ा जाते और अभ्यास की कमी कमी से ठीक से न पढ़ते, अभ्यास की कमी कमी से ठीक से न पढ़ते तो ज़ोर से सनसनाती छड़ी पड़ती थी। तब इतना होता था कि उनकी आँखों से आँसू बहने लगते थे। इन दुखद स्मृतियों में सबसे मधुर स्मृति थी माँ। दुखद स्मृतियों, दुखदाई यादगार में सबसे मधुर स्मृति, सबसे मीठी यादगार क्या थी? माँ। जिनकी प्यारी याद जीवन भर अमूल्य निधि, अमूल्य खजाने की तरह साथ रही। कटु अनुभव के साथ उनके साथ एक मधुर मीठी स्मृति थी। वह किसकी स्मृति थी, किसकी याद थी? उनकी माँ की, जिनकी याद जीवन भर उन जीवन भर अमूल्य निधि, जिसका कोई मूल्य न हो, ऐसे निधि, ऐसे खजाने की तरह साथ रही। माँ की मृत्यु के बाद जो एक कल्पित तस्वीर मैंने मन में बनाई, मृत्यु के बाद, माँ की मृत्यु के बाद वह कल्पना वाली तस्वीर अपने मन में बनाई, वह थी अलौकिक प्रकाश से पूर्ण दिव्य गुणों से संपन्न आदर्श माँ की। लेखक किसकी अलौकिक किसकी कल्पित कल्पित तस्वीर बनाई? अपनी माँ की। और वह तस्वीर कैसी थी? अलौकिक प्रकाश से पूर्ण थी। लौकिक संसार से अलग, अलौकिक प्रकाश से भरी हुई और दिव्य गुणों से संपन्न आदर्श माँ की तस्वीर। उसने जीवन भर मुझमें शक्ति और स्फूर्ति भरी थी। वह अलौकिक प्रकाश से पूर्ण दिव्य गुणों से संपन्न माँ क्या करती थी? उनमें शक्ति और स्फूर्ति भरी थी। अपनी माँ के संबंध में नौकरों और संबंधियों से बहुत कुछ सुना था था, था पर मैंने अपनी माँ को देखा नहीं था और उनका कोई चित्र भी नहीं था। फिर भी माँ की लिखी डायरी और क्या को पढ़कर मैंने अनुमान लगा लिया था कि वे कैसी रही होंगी। स्टूडेंट, आज बस इतना ही। आप होमवर्क में ये वर्ड मीनिंग राइट करेंगे और लर्न करेंगे। Thank you.